बाजू और आख में लगी चोट के साथ इवेंट में अवार्ड लेने पहुंच गई थी इश्वर्या चोट छुपाने के लिए लिया था चश्मे का सहरा अक्ट्रोस का हाल देख चौक गया था सारा जमाना तो पती अभिशेक संग तलाग की अफ़ाहों के बीच वाइरल हु किते कई महीनों से अपनी परसनल लाइफ को लेकर चर्चा का विशे बने हुए हैं इस कपल की शादी को लेकर सोशल मीडिया पर कई तरह की अफ़ाहे भी उड़ रही है आए दिने ने लेकर कोई ना कोई अपडेट भी सामने आ ही जाता है हाला के अभी तक एश अभी और बच्चन परिवान ने नफवाहों पर कोई भी रियाक्शन नहीं दिया है तो अब इन सब के बीच बच्चन भहु इश्वर्य राय का वो वीडियो इंटरेट की दुनिया में वाइरल हुआ है जिसमें इश्वर्या का हाल बदहाल नजर आया था आखिर उस वक्त आश अनसंग अफैर को लेकर चर्चा में बनी हुई थी और तभी उनकी फिल्म हम दिल दे चुके सनम ने भी लोगों का दिल जीता था इसी फिल्म के लिए एश्वर्या को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड भी मिला था और जब अवार्ड सेरिमिनी में एश्वर्या नजर आई पर लगी चोट को छुपाने के लिए गौगल्स पहन रखे थे पर फिर भी उनकी चोट साफ तरह से नजर आ रही थी ऐसी हारत में अवार्ड लेने गई एश्वर्या राय को देख हर कोई चौक भी गया था हालकि एश्वर्या राय ने खुद मीडिया को चोट लगने की व बड़ी धुरगटना नहीं हुए कोई हड़ी भी नहीं तूटी तब लोगों ने इसके तार उस वक्त उनके बॉइफ्रेंट रही सल्मान खान से भी जोड़ दिये थे क्योंकि एश्वर्या और सल्मान के लव स्टोरी के चर्चे किसी से भी छुपे हुए नहीं रहे हैं दोनों का प्यार जितने तीजी से शुरू हुआ था इतना ही बुरा इसका अंत भी रहा था सल्मान के उपर इश्वर्या ने हाथ उठाने तक के आरोप लगाये थे जिसके बाद सल्मान की इमेज अग्रेसिव और ओवर पजेसिव पार्टनर तक की बन गई थी बात इश्वर्या की करें तो इस समय आक्टरस अपनी परसनल लाइफ की वज़ा से ही खबरों में च्छाई हुई है लंबे वक्स से यतकले लगाई जा रहे हैं कि इश्वर्या का अपने पती और ससुराल वालों से अनबन का रिष्टा चल रहा है और उनकी 17 साल पुरानी शादी में भी प्रॉब्लम्स खड़ी हुई है जिसके चलते अब वो ससुराल वाले घर जलसा से अलग माई के में रहती है रिपोर्ट के माने तो इश्वर्य और अभिशेक बच्चन के बीच दूरिया इसलिया आई है क्योंकि आक्टिव निम्रत कौर को डेट कर रहे हैं हाला कि निम्रत ने एक इविंट के दूरान कहा था कि वो सिंगल है और इन अफ़वाहों पर फुल स्टॉप भी लगा दिया था मैश्वर्य और अभिशेक ने तलाग की अफ़वाहों पर अब तक चुप्पी ही साधी हुई है Bureau Report E24